नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? फिर से हमारे चैनल पे आने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। रोज की तरह आज भी हम आपके लिए लाए हैं कुछ चुनिंदा stocks जो आप कल ट्रेड कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया stocks है। डेफिनेटली इस पे आप अगर कल ट्रेड करते हो, इन stocks को अगर आप नज़र में रखते हो तो आपको चार पाँच पॉइंट पॉइंट का मुनाफा जरूर मिलेगा दोस्तों। रोज की तरह हम आज भी कुछ stocks लेके आए हैं जो कल आप ट्रेड कर सकते हो। लेकिन आगे जाने से पहले मैं आपको और एक चीज़ याद दिला दूं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपने दोस्त जो भी स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, जो स्टॉक मार्केट के बारे में जानना चाहते हैं, जिनको स्टॉक मार्केट के बारे में लर्निंग करना है, उनके साथ हमारे चैनल का लिंक शेयर कीजिए। हम अपने चैनल में रोज़ कुछ ना कुछ stocks लेके आएंगे जो आप intraday पे ट्रेडिंग कर सकते हो। मुनाफेदार stocks आपके लिए ढूंढ के लाएंगे हम। और इसी के साथ पहले चलते हैं और देखते हैं कि कल हमने कौन से कौन से स्टॉक आपके लिए लाए थे आज ट्रेड करने के लिए। और इसी के साथ उनका performance देख लेते हैं। निफ्टी का performance आज कैसा रहा वो देख लेते हैं। आज का मार्केट बंद हो चुका है। आज का निफ्टी का performance और हमारे जो चुनिंदे stocks थे उनका performance पहले देख लेते हैं, उसके बाद चलेंगे और देखेंगे कि कल के लिए आपको कौन से स्टॉक stocks पे ट्रेड करना है, कैसे ट्रेड करना है, सपोर्ट लेवल क्या रहेगा, रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, किस लेवल पे बाय करना है, किस लेवल पे एग्जिट का स्ट्रेटेजी लगाना है। तो चलिए इसी के साथ पहले देख लेते हैं कि कल कौन से दो stocks हम आपके लिए ढूंढ के लाए थे और वो कैसा परफॉर्म करे आज के मार्केट में। तो कल जो स्टॉक हम आपको दिए थे उनमें पहले लिस्ट पे था अरबिंदो फार्मा, जिसका कि बाय टारगेट था 710 और अगर बोला गया था अगर ये stocks ऊपर जाता है, बुलिश होता है तो ये 715 तक जा सकता है। पहला टारगेट 715 तक जा सकता है, दूसरा टारगेट 718 तक जा सकता है, तीसरा टारगेट 721 तक जा सकता है। लेकिन अगर ये स्टॉक बेरिश होता है और ये स्टॉक अगर नीचे गिरना शुरू होता है तो इसको क्लियर सेल स्ट्रेटेजी रखिए 698 पे, फिर पहला टारगेट रखिए 695 सेल का, दूसरा टारगेट रखिए सेल का 692 और तीसरा टारगेट रखिए 690, 690 पे। तो इसी के साथ चलिए मैं जीरोधा का चार्ट ओपन करता हूं और देखते हैं अरबिंदो फार्मा आज कैसा परफॉर्म किया। यहाँ पे मैंने जीरोधा का चार्ट ओपन करके रखा हुआ है। आप आज का मार्केट देख सकते हैं। निफ्टी 50 में ज़्यादा वेरिएशन देखने को नहीं मिली, बस 0.44% ही वेरी हुआ निफ्टी में। इसका मार्केट डेप्थ ओपन करके दिखाता हूँ। ओपन हुआ 9079 पे और लो किया 9056 पे। ज़्यादा वेरिएशन मार्केट को दिखने में नहीं मिली और क्लोज हुआ 9106 पे।
बस 0.44% की बढ़त मिली आज निफ्टी को। आप, मैं निफ्टी का चार्ट भी ओपन करके दिखा सकता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए लाइन बहुत ही स्ट्रेट रहा, ज़्यादा वेरिएशन दिखने को नहीं मिले। मैं इसको वन डे करता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं निफ्टी का लाइन बहुत ही स्ट्रेट रहा, इसमें ज़्यादा वेरिएशन देखने को नहीं मिली। तो इसी के साथ चलिए देखते हैं कि हमारा कल जो रिकमेंडेड स्टॉक था वो कैसा परफॉर्म किया। पहला रिकमेंडेड स्टॉक था अरबिंदो फार्मा। इसका मैं मार्केट डेप्थ आपको पहले ओपन करके दिखा देता हूँ। मार्केट डेप्थ देखिए ओपन हुआ 705 पे, 705 पे, एक पॉइंट पे ये 700 गया। 700 जो कि हमारा सेल स्ट्रेटेजी था उसके ऊपर ही रहा वो, और मैक्सिमम गया 727। अगर आप देखेंगे 727 मतलब 727 तक गया मैक्सिमम। तो बहुत ही बढ़िया परफॉर्म किया। हमारे सारे जितने भी बाइंग के टारगेट थे, पहला था अगर आप याद याद रखे होगा तो पहला था 710 का बाइंग का टारगेट, फिर था 715, फिर था 718, फिर था 721 और 710, 715, 718 और 721 था। तो ये बाइंग के सारे टारगेट पूरा कर गया। बहुत ही बढ़िया परफॉर्म किया दोस्तों। मैं इसका चार्ट भी ओपन करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया परफॉर्म किया। कभी भी अपना जो सेल का टारगेट था 698 उसके नीचे गया ही नहीं। तो अगर आपने ये स्टॉक पे इन्वेस्ट किया होगा तो स्टॉक पे आपको सेल करने की जरूरत ही नहीं रहेगी। intraday पे बहुत ही प्रॉफिट, बहुत ही बढ़िया मुनाफा आज दिया दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने बढ़िया बढ़िया ग्रीन कैंडल्स बने और सारे के सारे ट्रेंड लाइंस कैसे ऊपर जा रहे हैं। वॉल्यूम में भी कितना बढ़िया आप यहाँ पे देख सकते हैं पॉजिटिविटी देखने को मिली। तो ये था हमारा पहला स्टॉक दोस्तों अरबिंदो फार्मा, जो हम आपके लिए लाए थे आज ट्रेड करने के लिए। और आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं आपको वीडियो बना के स्क्रीन शेयर करके दिखा रहा हूँ, मार्केट डायरेक्ट जीरोधा पे चार्ट ओपन करके दिखा रहा हूँ कि सारे के सारे हमारे जो बाय टारगेट थे वो फुलफिल हुए, कहीं पे भी लॉस नहीं हुआ। पूरा एग्जिट स्ट्रेटेजी जो था सेल का स्ट्रेटेजी 698 पे, उसको ये स्टॉक कभी टच ही नहीं किया। और इसी के साथ चलते हैं और देखते हैं हमारा आज का जो दूसरा रिकमेंडेशन था वो कैसा परफॉर्म किया। दूसरा रिकमेंडेशन था एस्कॉर्ट्स, जो कि देख सकते हैं आज दोस्तों ये 1.60% ऊपर आज मार्केट पे बंद हुआ एस्कॉर्ट्स। इसका पहले मैं मार्केट डेप्थ ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। मार्केट डेप्थ भी अच्छा ही रहा दोस्तों। मार्केट खुला 870 पे, जो कि हमारे जो टारगेटेड बाय प्राइस था उसी के उसी के साथ ही मार्केट ओपन ओपन हुआ। लो गया 862। फिर से हमारा जो एस्कॉर्ट पे जो सेल का एग्जिट का स्ट्रैटेजी था 860 था। एस्कॉर्ट पे सेल का स्ट्रैटेजी में फिर से आपको स्क्रीन शेयर करके दिखा देता हूँ एस्कॉर्ट का क्या रिकमेंडेशन। यहाँ पे आप देख सकते हैं एस्कॉर्ट एस्कॉर्ट का बाइंग प्राइस था 870, और इसका जो पहला टारगेट था 875 था, दूसरा टारगेट 878 था और तीसरा टारगेट 881 था। और सिमिलरली उसी तरीके से सेल का टारगेट था 860 का। अगर ये नीचे गिरना शुरू होता है, क्लियर बियर मार्केट का ट्रेंड दिखाता है, तो आपको बोला गया था 860 पे सेल कीजिए। और सेल के लिए पहला टारगेट था 856 का, दूसरा टारगेट था 854 का और फिर था 852 का। मैं फिर से चलता हूँ जीरोधा के चार्ट के ऊपर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्कॉट का जो मार्केट डेप्थ है वो बहुत ही बढ़िया रहा दोस्तों। हमारे सारे टारगेट आज इसने क्रॉस कर लिए। सेल का स्ट्रैटेजी का भी बना ही नहीं, पूरा का पूरा प्रॉफिट में ही रहा। सेल का स्ट्रैटेजी देख सकते हैं 860 पे जो था हमारा सेल का स्ट्रैटेजी वो इसने कभी क्रॉस ही नहीं किया। 870 ओपन प्राइस था जो कि हमारा बाय प्राइस था, टारगेट बाय प्राइस, और बढ़ता गया। 870 क्रॉस किया, 875 क्रॉस किया, 878 क्रॉस किया, 881 भी क्रॉस किया और एक पॉइंट पे ये 885 तक गया। तो अगर आप इस स्टॉक पे पैसा लगाए होंगे, मैं इसका चार्ट भी ओपन करके दिखाता हूँ आपको। अगर आपने आज इस स्टॉक पे पैसा लगाया होगा तो आपको बहुत ही बढ़िया मुनाफा मिला होगा, एग्जिट लेने की जरूरत ही नहीं रहेगी और intraday पे आप पूरा का पूरा प्रॉफिट में रहोगे। डेफिनेटली आपको 5-10 पॉइंट मुनाफा दिया होगा ये स्टॉक, मैं आपको ये गारंटी के साथ बोल सकता हूँ। ऐसे ही स्टॉक्स जानने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए। हमारा यही कोशिश रहेगा कि रोज हम आपके लिए ढूंढ ढूंढ के ऐसे ही स्टॉक्स लाते रहें जो आपके लिए प्रॉफिटेबल रहे और intraday पे आप ट्रेड कर सकते हो। आपको बोला जाएगा कौन से लेवल पे बाय करना है, कौन से लेवल पे सेल करना है, कौन से लेवल पे एंटर करना है, सपोर्ट लेवल क्या रहेगा, रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, पूरा का पूरा डिटेल्स दिया जाएगा आपको। एक एक मिनट पूरा वीडियो, पूरा वीडियो का एक एक मिनट देखिए, कहीं पे एक पॉइंट मिस भी मिस भी मत कीजिए। और अगर और आज का स्टॉक रिकमेंड करने से पहले मैं फिर से आपको याद दिलाना चाहता हूँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे चैनल को अपने दोस्तों के साथ जो भी स्टॉक मार्केट के बारे में, intraday ट्रेडिंग के बारे में जानना चाहते हैं उनके साथ शेयर कीजिए। और हमारे चैनल पे जो बेल आइकन है वहाँ पे भी क्लिक कीजिए तो इनको आपको नोटिफिकेशन जाएगा। जैसे ही हम नए नए वीडियोस अपलोड करेंगे आपको वीडियोस के बारे में नोटिफिकेशन जाएगा। आप हमारा पुराना वीडियोस भी जाके देख सकते हैं, आप हमारे सारे intraday रिकमेंडेशन देख सकते हैं। बहुत ही हाई सक्सेस रेट है दोस्तों, आप एक बार जाओ पुराने वीडियोस भी देखो। अगर आपको लगे कि सक्सेस रेट हाई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। धन्यवाद। और इसी के साथ चलते हैं आज के आज के दो सिलेक्टेड स्टॉक्स पे जो हम आपके लिए लाए हैं, और इन स्टॉक्स पे आप कल ट्रेडिंग कर सकते हो। और इन स्टॉक पे जब कल जब ट्रेडिंग कर रहे हो तो उन पे नज़र रख, रखिए। अगर ये स्टॉक्स ऊपर जा रहे हैं, नीचे जा रहे हैं, अगर लेवल क्रॉस कर रहा है तो इन पे पैसा लगाइए, तो डेफिनेटली आपको मुनाफा मिलेगा इन स्टॉक पे। इसके साथ चलते हैं कल के दो चुनिंदे स्टॉक्स के ऊपर। और ये रहा पहला स्टॉक जिसपे कि आप आपको कल ट्रेड करना है और नज़र में रखा रखना है। आप जब भी ट्रेड कर रहे हो तो पहला स्टॉक है Birlasoft, बहुत ही बढ़िया कंपनी है दोस्तों।
Birlasoft सॉफ्टवेयर फील्ड में है। तो इस स्टॉक पे आपको बाय करना है 77.5 पे, ठीक है। और पहला टारगेट इसका रहेगा 80, दूसरा टारगेट रहेगा 81 और तीसरा टारगेट रहेगा 83। और अगर ये स्टॉक नीचे गिरना शुरू होता है, याद रखिए अगर ये स्टॉक नीचे गिरना शुरू होता है तो इसका सेल का टारगेट रहेगा, पहला सेल का टारगेट रहेगा 74, 74 के नीचे अगर ये स्टॉक गिरना शुरू होता है तो इस पे क्लियर बेरिश ट्रेंड देखने को मिल सकती है। तो इस, इसको सेल कीजिए 74 पे और पहला टारगेट सेल का रहेगा 72, दूसरा टारगेट रहेगा 70, तीसरा टारगेट रहेगा 68। और एक चीज़ याद रखिए दोस्तों, जो भी मैं stocks बता रहा हूँ आप इन स्टॉक पे एक दो दिन तक नज़र रख सकते हैं। अगर ये स्टॉक आज परफॉर्म नहीं कर सकती है तो इसके बाद के दिन भी शायद ये अच्छा परफॉर्म कर सकती है। तो इन stocks पे एक दो दिन तक नज़र रखिए, अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रखिए और देखिए स्टॉक कैसा परफॉर्म कर रहा है, कैसे कर रहा है, क्या कर रहा है। इसी के साथ मैं चलता हूँ जीरोधा पे, जहाँ पे कि Birlasoft का चार्ट ओपन करेंगे और देखेंगे और technical indicators थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे और देखेंगे हम क्यों बोल रहे हैं कि बाय कीजिए 77.5 पे और सेल कीजिए 74 पे। ये देखिए मैं यहाँ पे आ गया जीरोधा के चार्ट के ऊपर। यहाँ पे Birlasoft का आज का मार्केट डेप्थ पहले देख लेते हैं। Birlasoft आज बहुत ही बढ़िया परफॉर्म किया दोस्तों, आप देख सकते हैं ओपन हुआ 77.10 पे, एक टाइम पे ये 80.40 तक गया था लेकिन वहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया, गिर गया और मार्केट जब बंद हुआ तो Birlasoft बंद हुआ 76.50 तक। तो इसका चार्ट मैं ओपन करके दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे ही Birlasoft का मार्केट ओपन हुआ कितने बहुत ही बढ़िया वॉल्यूम्स बने Birlasoft के। आप यहाँ ग्रीन बड़े-बड़े बार्स देख सकते हो, वॉल्यूम्स के ग्रीन बार्स देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया वॉल्यूम बने Birlasoft के। और वॉल्यूम के साथ ही इसका आप देख सकते हो प्राइस भी बहुत बढ़िया इंक्रीज हुआ। एक पॉइंट पे तो ये 80 तक चला गया, यहाँ पे देख सकते हो 80.40 तक चला गया, लेकिन ये यहाँ तक सस्टेन नहीं कर पाया। 80.40 पे ये स्टॉक सस्टेन नहीं कर पाया और धीरे-धीरे थोड़ा सा प्राइस नीचे गया। और यहाँ पे आप देख सकते हो सारे ट्रेंड लाइंस यहाँ पे मर्ज हो गए, मतलब सारे मिले हुए दिख रहे हैं आपको। तो ये फाइनली बंद हुआ 76.50 पे। तो इसी के साथ हम यहाँ पे अगर आप देखते हो 77.50 है जो है यहाँ पे ये लाइन आपको दिख सकती है। और कल अगर ये स्टॉक इस लाइन के ऊपर जाता है, 77.50 के ऊपर जाता है, तो बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी बनेगी दोस्तों। आप इस स्टॉक पे पैसा लगाइए, इस स्टॉक आपको बहुत ही बढ़िया मुनाफा दे सकती है, दे सकता है। और डेफिनेटली अगर 77.5 के ऊपर जाता है तो 80 तक जा सकता है, जो पहला टारगेट होगा आपको, फिर 81 तक जा सकता है, फिर 83 तक जा सकता है। लेकिन अगर ये स्टॉक नीचे गिरना शुरू होता है, यहाँ पे ट्रेंड लाइन आपको दिखा दूं, ये जो नीचे का लाइन है अगर ये 74 यहाँ पे रहेगा आपका 74। अगर ये स्टॉक गिरना शुरू होता है, जो ये ये जो कैंडल बना है आप देख सकते हो, ये कैंडल इसके ऊपर सारे कैंडल बने हुए हैं, इसके नीचे कोई कोई गिरा हुआ कैंडल, रेड कैंडल नहीं बना है, ठीक है। तो अगर ये 74 के नीचे जाता है तो स्टॉक क्लियर बियर मार्केट के अंदर जाएगा और इसका, इसके लिए क्लियर सेल की स्ट्रैटेजी लगाइए, 74 पे क्लियर सेल की स्ट्रैटेजी लगाइए। और अगर ये स्टॉक और भी नीचे जाता है तो क्लियर बियर बियर मार्केट का ट्रेंड दिख, दिख सकता है, बेरिश होता हो सकता है स्टॉक। तो 72 जो पहला टारगेट है, फिर दूसरा टारगेट सेल का, सेल का दूसरा टारगेट रहेगा 70 और तीसरा टारगेट रहेगा 68। तो फिर से ये नंबर्स ध्यान में रखिए, बाय करना है आपको 77.5 पे। अगर ये स्टॉक ऊपर जाता है तो 80 तक जा सकता है, 81 तक जा सकता है, 83 तक जा सकता है। लेकिन अगर ये स्टॉक नीचे गिरता है तो सेल कीजिए 74 पे, 74 पे क्लियर सेल की स्ट्रैटेजी लगाइए। फिर 72 तक जा सकता है, 70 तक जा सकता है, 68 तक जा सकता है अगर बियर ट्रेंड दिखा तो। ये स्टॉक पे आप कल जब ट्रेड कर रहे हो, इस स्टॉक पे नजर रखिए, इस स्टॉक कैसे परफॉर्म कर रहा है, मार्केट के साथ ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, नजर रखिए इस नंबर, इन नंबर पे जो मैं शेयर किया हूँ उन पे ध्यान दीजिए और देखिए कल डेफिनेटली ये स्टॉक आपको मुनाफा देगा मार्केट में। इसी के साथ चलते हैं दूसरे स्टॉक्स पे जो कि आप कल ट्रेड करोगे। तो कल के लिए दूसरा स्टॉक है Cadila health care. Health care company है दोस्तों, बहुत ही अच्छी कंपनी है, आजकल थोड़ा अच्छा परफॉर्म भी करी है ये कंपनी। तो इसका जो है, जो बाय का प्राइस आप इनिशिएट करोगे, जो पोजीशन लोगे बाय के लिए, वो 346 पे स्टॉक पे आप एंटर करोगे, ठीक है। 346 ध्यान से याद रखिए दोस्तों, 346 नंबर पे, 346 प्राइस पे स्टॉक पे आप एंटर करोगे और इसका पहला टारगेट रहेगा 350, दूसरा टारगेट रहेगा 352 और तीसरा टारगेट रहेगा 354। अगर ये स्टॉक 346 के ऊपर जाता है तो 346 पे बाय कीजिए, पहला टारगेट रहेगा 350, दूसरा टारगेट रहेगा 352 और तीसरा टारगेट रहेगा 354। और अगर ये स्टॉक नीचे गिरना शुरू होता है, बेयरिश ट्रेंड दिखाता है, तो 340 पे स्टॉक से एग्जिट लीजिए। फिर से याद रखिए 340 पे Cadila हेल्थ केयर से क्लियर एग्जिट लीजिए। पहला टारगेट रहेगा 336, दूसरा टारगेट रहेगा 334 और तीसरा टारगेट रहेगा 332। तो इसी के साथ चलते हैं जीरोधा पे, जीरोधा के चार्ट के ऊपर। फिर मैं आपको बताऊंगा कि मैंने क्यों सिलेक्ट किया हुआ है Cadila हेल्थ केयर कल ट्रेड करने के लिए और क्यों हमने ये पॉइंट्स लिए हैं ट्रेड इनिशिएट करने के लिए कि 346 पे आप एंटर कीजिए या फिर एग्जिट कीजिए 342 पे। चलिए जीरोधा पे मैं चार्ट के साथ आपको दिखाना चाहता हूँ कि हमने ये स्टॉक क्यों सिलेक्ट किया हुआ है और इस स्टॉक पे आपको क्यों पोजीशन लेना है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, Cadila मेरे वॉच लिस्ट पे एडेड है, इसका मैं चार्ट ओपन करता हूँ।
यहाँ पे देख सकते हैं आज Cadila ने बहुत ही बढ़िया परफॉर्म किया दोस्तों। यहाँ पे इनिशियल देख सकते हैं Cadila कितना बढ़िया बड़े बड़े ग्रीन कैंडल्स के साथ ओपन हुआ। मैं इसको वन डे करता हूँ, कितने बढ़िया बढ़िया ग्रीन कैंडल्स के साथ ओपन हुआ। एक पॉइंट पे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये स्टॉक 349 तक गया और हाई 352.85 तक गया, लेकिन उस लेवल पे ये स्टॉक अपने आप को सस्टेन नहीं कर पाया। और अगर आप देख सकते हैं तो स्टॉक थोड़ा नीचे गिर गया और फाइनली बंद हुआ 343.35 पे। और कल का जो पोजीशन है इसका बाय का पोजीशन है 346, 346 का लाइन में आपको दिखा दूं दोस्तों, 346 का लाइन यहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा 346 का लाइन। तो इसको हम क्यों लिए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो ग्रीन कैंडल बना है, ग्रीन कैंडल के ऊपर ये अपने आप को सस्टेन नहीं कर पाया और गिरता गया। अगर कल अगर ये 346 का लाइन क्रॉस करता है तो बहुत ही बढ़िया बुलिश ट्रेंड बनेंगे दोस्तों। स्टॉक और भी ऊपर जा सकता है, 350 तक जा सकता है, 352 तक जा सकता है, 354 तक जा सकता है। इसलिए यहाँ पे देखिए जो ग्रीन का लाइन है, जो 7 डेज मूविंग एवरेज है वो क्रॉस कर रहा है fifty fourteen days moving average को इस पॉइंट पे। तो इसलिए अगर ये स्टॉक कल 346 क्रॉस करता है, मतलब 7 डे का जो मूविंग एवरेज है वो क्रॉस कर जाएगा 14 day and 20 and 21 days moving average को, और ये स्टॉक बुलिश ट्रेंड दिखाने शुरू, शुरू करेगा। और इसीलिए अगर ये 346 के ऊपर जाता है तो ये जाएगा 350 तक, 352 तक, 354 तक जा सकता है। लेकिन अगर Cadila हेल्थ केयर नीचे गिरना शुरू होता है तो क्लियर एग्जिट की स्ट्रैटेजी रखिए। फिर से याद रखिए, क्लियर एग्जिट लीजिए 340 पे। तो यहाँ पे मैं आपको ड्रॉ करके दिखा दूं, ये रहा 340 का लाइन। तो ये जो है आज का सबसे बड़ा जो कैंडल है, सबसे बड़ा जो आज ओपनिंग लिया हुआ था, उसके नीचे अगर ये कल ये स्टॉक गिरता है, 340 के नीचे गिरना शुरू होता है, तो डेफिनेटली आपको इस पे बेयरिश ट्रेंड देखने को मिलेगी। तो 340 पे क्लियर एग्जिट की स्ट्रैटेजी लगाइए, क्योंकि ये स्टॉक और भी नीचे जा सकता है, 336 तक जा सकता है, 334 तक जा सकता है, 332 तक जा सकता है। तो फिर से याद रखिए दोस्तों, Cadila पे आपको एंटर करना है 346 पे। अगर ये स्टॉक ऊपर जाता है, 346 के ऊपर जाता है तो आपको एंटर करना है, 350 तक जा सकता है, 352 तक जा सकता है, 354 तक जा सकता है। लेकिन अगर ये स्टॉक नीचे गिरता है तो 340 पे एग्जिट की स्ट्रैटेजी लगाइए, क्योंकि ये 336 तक जा सकता है, 334 तक जा सकता है, 332 तक जा सकता है। तो इसी के साथ ये दो stocks हम आपके लिए लेके आए हैं। हम आपको ज़्यादा स्टॉक प्रपोज नहीं करेंगे, आपके लिए ज़्यादा stocks नहीं लेंगे। दो stocks काफ़ी हैं दोस्तों intraday trading करने के लिए। आप ज़्यादा stocks पे ध्यान मत दीजिए, बहुत सारी वॉच लिस्ट में ऐड कर रखोगे तो आप खुद भी कंफ्यूजन हो जाओगे। अगर आप नए ट्रेडर हो, नया नया लर्निंग कर रहे हो, नया नया intraday के बारे में जानना चाहते हो, दो तीन स्टॉक पे ही ध्यान पे रखिए। इसलिए हम आपके लिए बस ढूंढ के दो ही स्टॉक लाए हैं। दो स्टॉक ट्रैकिंग करने के लिए इजी रहता है, कहाँ पे पैसा लगाएं, कब लगाएं, क्या लगाएं, आपको जाना भी बहुत बहुत इजी रहता है, ट्रैक इजीली कर सकते हो।
और इस बस दो stocks पे ध्यान दीजिए, अगर ये स्टॉक अपना सपोर्ट लेवल क्रॉस करता है तो इन स्टॉक पे पैसा लगाइए। और अगर आपको technical indicators जो मैं बताया seven days moving average, twenty one days moving average किस पॉइंट पे ये मैच करता है, किस पॉइंट पे ट्रेंड लाइन ऊपर की तरह जा रहा है आप, और वॉल्यूम कैसे बढ़ रहा है, वो सब भी थोड़ा ध्यान में रखिए। तो इन दो stocks पे आप कल ट्रेड कर सकते हो। इस जो जो पॉइंट आपको बोले गए हैं आप उस पॉइंट पे पोजीशन ले सकते हो और डेफिनेटली आपको तीन चार पॉइंट का, चार पांच पॉइंट का मुनाफा मिलेगा दोस्तों इस stocks के स्टॉक से। तो इसी के साथ आज का वीडियो मैं ख़त्म करना चाहता हूँ, लेकिन वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं आपको फिर से याद दिला दूँ, आपको अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। सारे कमेंट का हम जवाब देने की कोशिश करेंगे। और जो है हमारे जो बेल आइकन है वहाँ पे प्रेस कीजिए, तो जैसे ही नए नए वीडियोस अपलोड होंगे आपको नोटिफिकेशन जाएगा। दोस्तों मैं आपको स्क्रीनशॉट करके दिखा रहा हूँ कि जो जो भी हमने रिकमेंड किया हुआ है उसमें कितना बढ़िया प्रॉफिट बन रहा है आपको। आप पिछला पुराना वीडियो जाके देख सकते हैं। बहुत ही अच्छे अच्छे रिकमेंडेशन आपके लिए हम ढूंढ के लाए हुए हैं दोस्तों। तो इसी के साथ मैं आज का वीडियो ख़त्म करता हूं और फिर से आपको रिक्वेस्ट करता हूं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो फिर से देखने के लिए। धन्यवाद।